नमसकार दोस्तों पेट में गैस कई वज़ान से बन सकता है यदि आप लगातार टेंशन लेते रहते हैं तो इससे भी आपके पेट में गैस बन सकता है या फिर यदि आप ज़्यादा चिंता करते हैं किसी भी बात को लिए करके तो इससे भी आपके पेट में गैस बन सकता है इसके साथ दोस्तो निंद का जो जुड़ाव है हमरे पेट से वह बहुती गहरा है यदि आप ज़्यादा गहरी नींद नहीं लेते हैं तो इससे भी आपका हाजमा खराब हो सकता है आपके पेट में गैस बन सकता है इसके साथ साथ कुछ लोग ऐसे होते हैं जो हर दिन नौन भेज खाते रहते हैं चौमिंग, चाट, पीजा, छोला, भटूरा खाते रहते हैं तो ऐसे लोगों के पेट में गैस बनना एक बहुती आम बात होती है तो आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए पेट में बने हुए गैस को खत्म करने का एक बिल्कुल सरल और देसी नुस्खा बताने वाला हूँ जिससे आपके पेट में बना हुआ गैस बहुती जल्द निकल जाएगा या फिर कम हो जाएगा इसके साथ साथ वीडियो के अंत में मैं आपको चार ऐसे टिप्स देने वाला हूँ जिसे यदि आप फोलो करते हैं तो आपके पेट में गैस कभी बनेगा ही नहीं तो वीडियो बहुती छोटा होने वाला है आप इस वीडियो को भा सकते हैं तो घर का बना हुआ जो पिसा हुआ हल्दी होता है जो बिल्कुल प्योर हल्दी हो आपको एक चोटाई चमह जितना कुछ इतनी ही मतरा में आपको यहां पर हल्दी को लेनी है साथ में आपको यहां पर सफेद नमक हो काला नमक हो या फिर सेन्धा नमक हो तीनो कुछ इस तरह से आपको यहां पर इन दोनों चीजों को कुछ इतनी ही मातरा में ले लेनी हैं लेने के बाद आपको इसे फांक लेनी हैं आप चाहें तो आप इसे अपने हथेली पर अच्छे से मिला सकते हैं फिर फांक सकते हैं या फिर आप चाहें तो आप ऐसे ही इसे फां कम हो जाएगा इसके साथ साथ इसका कोई भी नुखसान नहीं है दोस्तों हल्दी का प्रयोग आप ऐसे ही कर सकते हैं हल्दी के बहुत सारे फायदे होते हैं इसके अंदर करक्युमिन नामक का तत्व होता है जिसके बहुत सारे फायदे होते हैं यहां तक कि हल्दी हमें कैंसर से भी बचाती है अब बात करते हैं दोस्तो कौन-कौन से इसे नियम है जिने यदि आप फोलो करते हैं तो आपके पेट में कभी गैस बनेगा ही नहीं तो सबसे पहला नियम आता है दोस्तो चोकर समेथ आटे की रोटी खाना जब आप आटे में से चोकर को निकाल देते हैं त और जब आप उसकी रोटी बना करके खाते हैं तो वह जा करके आपके आंतों में चिपक जाता है लेकिन जब आप चोकर का इस्तमाल करते हैं तो आपके आंतों में चिपकता नहीं है और मल बहुती असानी से बाहर निकल जाता है जिससे अपच की समस्या नहीं होती है नमबर दूसरा अधिक गरम और अधिक ठंडी चीजों से परहेज करें कई बार लोग अधिक गरम भोजन कर लेते हैं और तुरंद बाद ठंडी चीजों का सेवन कर लेते हैं या फिर खाना खाते ही तुरंद पानी पी लेते हैं तो ऐसा आप नहीं करें खाना खाने के देड़ घंटे के बाद ही पानी पीएं तीसरा आपको हर दिन बयाम जरूर करना चाहिए हो सके तो सुरिया नमस्कार जरूर करें इसके साथ सबसे लाश्ट दूस्तों आपको ज्यादा सलात का सेवन जरूर करना चाहिए ताकि आपके सरीर को ज्यादा मातरा में फाइवर मिलता रहे और आपके पेट में कभी गैस नहीं बने तो आज के इस वीडियो में हमने आपसे गैस को मिटाने का नुस्कास शेर किया अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें नमस्कार दोस्तो